नमस्कार दोस्तों आप देखनें प्रधान मंत्री मोदी के चुनावी रंच्छत बनारस में 2024 के लोगसभा चुनाव के परणाम को लेकर मचे घमासान पर क्लाउं टेम्स की विस्स कवरेज इस वक्त हमारे साथ हैं राकेश सिंग अलगू जो भारती जन्ता पार्टी के पूर जिलाध्यक्ष है वो अर्तमार में DCF के चेर्मैन है और इन्होंने इनके सेवा पूरी छेत्र में प्रधान मंत्री मोदी को भंपर ओट मिलाया खासकर इनके बूत पर तो पहले तो में इसे पूरी बात चानना चाहें कि वहने इन्होंने इनको क्या जिम्मेदारी पार्टी को शौपी गई थी राकेश सिंगलगू, छेत्रिय सयोज़क साहकारिता प्रकोष्ट, पूर जिलाध्यक्ष, बर्तमान में District Cooperative Federation Limited के चेर्मैन 2024 के चुनाओं में हमारा बूत सबसे मजबूत हमने वो करके दिखाया अभी हाले ही में Cooperative का जब चुनाओं हो रहा था तो गाओं चलो अभियान के तहट साहकारिता जो गाओं से जोड़े हमने किशान, बंदूर, सब भी लोगों को ब्यापरियों को जोड़े उसका बड़ा लाब मिला और उसी का नतीजा है कि हमारे बूत नंबर 167 पे रैशीपूर जो अपना ग्राम सभा है रैशीपूर के नाम से समिती भी है और मैं वहीं का मूल निवासी हूँ तो हमारे बूत पर प्रधानमंत्री जी को पूरे सेवापूरी विधान सभा में सबसे नमर एक टाप बूत पे नमर मिला है 167 पे 629 मत्र वहीं पे गटबंधन के प्रत्यासी कांग्रेश को 144 ओट पे समितना पड़ा यह हम सब करकरताओं ने अपना करके दिखाया जो पार्टी का निर्देश था कि अपना बूत सबस ज्यादा भूम्यार मदाता होने के बावजूद धी मोदी जी को भूम्यारों का उट नहीं मिला है इसके पीछे कौन जी में दाए दिखिए जब चुनाओ आता है तो जाती फेक्टर बहुत काम करता है और ऐसा अब बूतों का मुलंकन हो रहा है उसमें ऐसा देखने से माह 2019 में पाए थे जश्ट उसका दूना आपकी बार ओट पाए हैं और हमारा संगठन उस पर एक एक बूत पर अभी चिंतन करेगा कि वहां पर किस गाओं पर हमको क्या ओट मिला लेकिन ऐसा लगता है हमारा भी मानना है कि जाती फेक्टर जवर्जस काम किया है आपके हां के सि यह लोग कुछ प्रभाव नहीं अपना छोड़ पाए क्या उस छेत्र में देखिए सुरें नारायन से रोहनिया के विधायक थे और वो पूरे पार्लामेंट के संयोजक थे लोग सभा के और एलेक्शन एजेंट भी थे मैं आपके माद्यम से बताना चाहता हूं कि विद्य यह दोड़ते थे छेत्र में प्रयास कर रहे थे लेकिन वोट में तब्दिल नहीं कर पाए इसको पार्टी चिंता करेगी कि आखिर क्या करनर था कि हमारे बर्तमान नयुक्त में नहीं कर पाए हम लोग तो वहीं के मूल निवासी हैं और वहां के जिला पंचायत 29 राजपूर हमारे गाउंपे पटेल हैं और चोटी विराजरी हैं विसकर्मा कहार प्रजापर्ती सब ओट मोदी जी को दिये हैं मात्र पड़ा जो एक उनके वो विराजरी से तालुकात रखते हैं उसमें भी हमने सेंट लगाने को कोशिस किया लेकिन अब संग्ठन अपन जीमेदारीनी भाई और रविंद्र जी ने इस चुनाव को कैसे दिखा रविंद्र जाइस्वाल जी ने आथक मेहनत और परिश्रम के साथ जो उन्होंने अपने छेत्र में एक-एक कारकरताओं से एक-एक बहुत पन्ना प्रमुक लोगों से जो सक्रियता के साथ मिलते थे यह उनके जितनी भी तारिव की जाए कम है और अही बात आपने पूछा अभी कि आपको क्या जीमेदारी मिली तो यहाँ पे हमको सायोजक के रूप में सारनाथ मंडल को देखने का प्रभार मिला था और उसमें हमारी पिछड़ी जाती से आते हैं और मोदी जी को जूम के लोगों ने ओड़ दिया जूम के ओड़ दिया सारनाथ मंडल का होनहार मंडल अजीस सिंग है महामंतरी हरिश्चन मौरिया है मलब वहां पर लगता था कि पार्टी संग्टन कुछ है ऐसे में मैं वहां पर बिद्या सागर को बढ़ाई देता हूं और अपने एसस्विय मंत को बढ़ाई देता हूं कि सभी लोग अगर मेहनत करना सिखें तो अपनी अपनी जिम्मेदारे रविन जैसवाल से कोई सिखें अलगुजी उसी विद्धान सभा से सटा हुआ शिवपुर्वार्ड है वहां भी एक मंत्री है अनिल राजभर वो इस चुनाव में किस रूप से अपनी भूमी का अदा किया उन्होंने और उनके छित में क्या रहा दिखें वो चंदौली लोग सभा के अंतरगर शिवपुर्विधान सभा आता है और मानिय मंत्री जी प्रियाग राज के प्रभारी थे अब उस छित के बारे में हम सही धंक से अलोकन कर लें तभी बता होगा कि वहां के संगठन के लोग हमारे जिला ध्यक्स जी बता सकते हैं या स्वय मंत्री जी बता सकते हैं या हमारे लोग सभा के प्रत्यासी अद्रणी महिनात पांडे जी थे वो बता पाएंगे मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारी जो कोपरेटिव है साहकारिता हमार पे कोई हमारे पार्टी का जो मैं जिस पद पे जीत के आया हूं उसमें मैं संगठन को बढ़ाई देता हूं जिन्नों मैं मेहनत करके आज कमल खिला है पचास साल के बाद DCF का कोई चेर्मैन कभी हुआ ही नहीं था यह भी हमारे कोपरेटिव और देश के ग्रिह मंत्री और जेपियस राठोर जी जो प्रदेश के होनहार और यहीं छाटसंग ब्यच्चू के अध्यक्ष रहे हैं उनकी देन है और महानगर जीला अध्यक्ष संग्ठन छेत्री अध्यक्ष कि यह देन है कि आज हम वहां पे कोपरेटिव का और मैंने कोपरेटिव के एक-एक समिति के मार्ध्यम से आज जो मैं 629 पाया हूं यह कोपरेटिव की देन है मैं जखनी और स्यवापुरी की 12 समितियां है और 12 समित में तीसरा अस्थान प्राद किया है यह समिति हमारी उत्तर प्रदेश में सदस्ता के मावले में में रहा है बनारस 30,000 सदस्द से हुए हैं उसका बड़ा लाव हुआ आने वाले कल में और आपको मैं बता देना चाहता हूं कि सहकारिता अभी और मजबूत होके उभरेगी जो किसानों के लिए जो प्रदान मंत्री जी ने पहला फंड रिलीज किया किसान भाईयों के लिए उसमें सहकारिता अपने अहम भूम का निभाएगी अपने सिर्श नित्रत और आपके मादम से प्रदान मंत्री को मैं चड़ों में पढ़ाम करता हूं और संगठन और मानन सिंग अलगो जिन्होंने 2024 के लोग सभाद चुना में प्रदान मंत्री मोदी को जो मतदान हुआ है बनारस में जिसका प्रत्सत भले ही कम रहा है लेकिन एक एक कार्यकरता ने अपनी पूरी मेहनत की है क्लाउन टाइम से बातचीत करने लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा करें क्लाउन टाइम्स की खबरों को फेस्बुक पेट पर देखने के लिए पेज को लाइक जरूर करें